हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Sujeet में। तो दोस्तों, आज हम class 12th के बायोलॉजी के महत्वपूर्ण Subjective Questions के बारे में डिस्कस करेंगे, जो हमारे बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है दोस्तों। तो यह बायोलॉजी का पार्ट नंबर 3 है दोस्तों, याद रखिएगा। इससे पहले पार्ट 1 अगर पार्ट 2 नहीं देखे हैं तो उसे आप जरूर जाकर देख सकते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि वास्तविक फल किसे कहते हैं दोस्तों। पिछले वीडियो में हम लोग 40 प्रश्नों को कर लिए थे, तो इस वीडियो में देखेंगे 21 नौ प्रश्न से। तो वास्तविक फल किसे कहते हैं दोस्तों, आपको एक बार में भी याद हो, हो जाएगा कि जब फूल का केवल अंडाशय ही फल के रूप में विकसित होता है तो उस तरह के फल को ही वास्तविक फल कहते हैं, जैसे आम हो जाएगा दोस्तों। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा जाता है कि इनमें से कौन वास्तविक फल है, तो उसमें ऑप्शन रहता है आम, जो कि राइट आंसर हो, होगा, क्योंकि ये वास्तविक फल का उदाहरण होता है कि जब फूल का केवल अंडाशय ही फल के रूप में विकसित होता है तो उस तरह के फल को ही वास्तविक फल कहते हैं दोस्तों। बिल्कुल ही आसानी से समझते हुए चलेंगे। और इस वीडियो को एक से दो बार भी अगर अच्छे से देख लेते हैं या पढ़ लेते हैं दोस्तों, तो आपको पूर्णतः 100% कह सकते हैं आपको याद हो जाएगा। इतना आसानी से लिखा गया है। सभी प्रश्न 2 नंबर वाले हैं, याद रखिएगा। और यहाँ प्रश्न है कि अनिषेचन जनित फल किसे कहते हैं। तो अनिषेचन में क्या होता है कि यदि किसी फल यदि किसी फल का विकास बिना निषेचन के ही हो तो इस क्रिया को ही अनिषेचन जनित फल कहते हैं कहते हैं दोस्तों। और यहाँ पे जैसे में हो जाएगा केला, अनानास आदि हो जाएगा। यानी कि यदि किसी फल का विकास बिना निषेचन के ही हो जाता है तो उस क्रिया को ही अनिषेचन जनित फल कहते हैं दोस्तों। जैसे केला हो जाएगा, अनानास हो जाएगा। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा जाता है, याद रखिएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि बहुभ्रूणता से आप क्या समझते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि बहुभ्रूणता से आप क्या समझते हैं। तो जब एक बीज के अंदर एक से अधिक भ्रूण हो तो इस अवस्था को ही बहुभ्रूणता कहते हैं। जैसे आम हो जाएगा, नींबू हो जाएगा। आप देखते होंगे कि आम का जो गुच्छा होता है, जैसे मोजर लगता है तो उसमें बहुत से उसमें मोजर के रूप में आम लटका रहता है, यानी कि उसमें होता रहता है। यानी कि जब एक बीज के अंदर एक से अधिक भ्रूण हो तो इस अवस्था को ही बहुभ्रूणता कहते हैं। जैसे आम हो जाएगा, नींबू हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न है कि आनुवंशिक रूपांतरित जीव से आप क्या समझते हैं और ऐसे पौधों से होने वाले दो लाभों को बताएं। तो आनुवंशिक रूपांतरित जीन सबसे पहले देख लेंगे कि ऐसे जीव जिनके जीन में परिवर्तन किए गए हैं आनुवंशिक रूपांतरित जीव कहलाता है जो दोस्तों। और लाभ में क्या होता है, खाद्य पदार्थों के पोषक स्तर में वृद्धि तथा दूसरा है कीटनाशकों पर निर्भरता कम हो जाता है। एक बार में आपको याद हुआ होगा कि ऐसे जीव जिनके जीन में परिवर्तन किए गए हैं आनुवंशिक रूपांतरित जीन कहलाता है दोस्तों। जैसे लाभ में पहला है कि खाद्य पदार्थों के पोषक स्तर में वृद्धि और दूसरा है कीटनाशकों पर निर्भरता कम हो जाता है। और यहाँ पे प्रश्न है कि डीएनए प्रतिकृति के लिए आवश्यक किन्हीं दो एंजाइम्स को लिखें तथा प्रत्येक के एक विशिष्ट कार्य को लिखें। बस आप सीधा से इन क्वेश्चंस को याद कर लेंगे तो दोस्तों कि आपके बोर्ड एग्जाम में एक भी प्रश्नोत्तर इससे बाहर नहीं जाएगा दोस्तों, यानी कि इससे बाहर नहीं आने वाला है। आप बस सीधा से इन क्वेश्चंस को याद कर लीजिएगा। तो सबसे पहले देखेंगे डीएनए प्रकृति के लिए दो एंजाइम निम्न होते हैं। पहला हेलिकेस, इसके द्वारा डीएनए के दोनों स्ट्रैंड एक दूसरे से अलग हो जाते हैं और दूसरा है लाइकेस, इसके द्वारा डीएनए के टुकड़े को जोड़े जाते हैं। पहला है कि हेलिकेस, इसके द्वारा डीएनए के दोनों स्ट्रैंड को एक दूसरे से अलग करते हैं, तो वहीं लाइकेस में क्या होता है, डीएनए के टुकड़े को जोड़े जाते हैं। दोस्तों बिल्कुल यहाँ साइंस समझते हुए चलेंगे। और यहाँ पे आप देख रहे हैं प्रश्न को कि रक्त के कार्यों को लिखें। अगर बोर्ड एग्जाम में अगर रक्त के कार्य दो से तीन भी लिखते हैं तो आपका पूर्णतः दो अंक मिल जाएंगे दोस्तों। कि रक्त के निम्नलिखित कार्य होते हैं। पहला, रक्त हमारे शरीर में ओ टू एवं सी ओ टू का ट्रांसपोर्ट करता है और यह बैक्टीरिया को मारता है। और इसमें क्या होता है रक्त में, तीसरा, यह घाव भरने में मदद करता है। चौथा है, यह शरीर के तापमान को नियंत्रित करता है। और पांचवा है कि यह पचे हुए भोज्य पदार्थों को शरीर के विभिन्न भागों में ले जाता है। दोस्तों आपको एक बार में भी याद हो, हो गया होगा कि रक्त हमारे शरीर में ओ टू एवं सी ओ टू का ट्रांसपोर्ट करता है, यह बैक्टीरिया को मारता है, यह घाव भरने में मदद करता है, यह शरीर के तापमान को नियंत्रित करता है। और पांचवा है, यह पचे हुए भोज्य पदार्थों को शरीर के विभिन्न भागों में ले जाता है दोस्तों। और यहाँ पे आप देख रहे हैं प्रश्न को जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि किसी चार यौन संचारित रोगों के नाम लिखें एवं उनके कारक रोगाणुओं के नाम लिखें दोस्तों। तो यौन संचारित रोग निम्नलिखित होते हैं। पहला गोनोरिया, जो कि निसेरिया गोनोरिया जीवाणु से के कारण होता है। और सिफिलिस जो होता है ट्राइपोनमा पेलिडम जीवाणु के कारण ही यह यह होता है। और एड्स जो होता है ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस के कारण होता है, यानी कि एच आई वी विषाणु के कारण होता है। और जो जेनाइटल हर्पिस जो होता है वह type two herpes simplex virus के कारण होता है, यानी कि ये भी विषाणु से होता है। दो जीवाणु से होता है और दो विषाणु से होता है दोस्तों, याद रखिएगा। और यहाँ पे अड़तालीस नंबर प्रश्न आपके सामने है जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है दोस्तों कि बायोपायरेसी क्या होता है। और सेशन अच्छी लगे तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। बायोपायरेसी क्या है, तो किसी देश या उससे संबंधित लोगों से बिना अनुमोदन के जैव संसाधनों का उपयोग करना ही बायोपायरेसी कहलाता है दोस्तों। आपको एक बार में भी याद हो गया होगा कि किसी देश या उससे संबंधित लोगों से बिना अनुमोदन के जैव संसाधनों का उपयोग करना ही बायोपायरेसी कहलाता है दोस्तों। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे प्रश्न को जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि अमेबियासिस क्या है, इसके कारक के नाम बतावें एवं इसके रोगों रोगों के लक्षणों का वर्णन करें। तो एम बी अमीबीय पेचिस एंट, एंट अमीबा हिस्टोलिटिका नामक प्रोटोजोआ से होता है और पेट दर्द, पेट का दर्द और मल के साथ रुधिर युक्त म्यूकस आना इसका लक्षण है और उचित साफ, साफ सफाई और व्यक्तिगत स्वच्छता के द्वारा इस बीमारी को रोका जा सकता है। दोस्तों आपको एक बार में भी याद हो गया होगा कि अमीबीय पेचिस एंट अमीबा हिस्टोलिका नामक प्रोटोजोआ से होता है और पेट का दर्द और मल के साथ रुधिर युक्त म्यूकस आना इसका प्रमुख लक्षण होता है और उचित साफ सफाई और व्यक्तिगत स्वच्छता के द्वारा इस बीमारी को रोका जा सकता है। दोस्तों बिल्कुल यहाँ साइंस से समझ लिए हैं। और यहाँ पे पचासवां नौ प्रश्न आपके सामने है जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि शराब या एल्कोहल के दुष्परिणा-, दुष्परिणामों का वर्णन करें। तो अल्कोहल के कुप्रभाव से लोगों में विभिन्न प्रकार की बीमारियां होती है। कुप्रयोगकर्ता का लीवर, किडनी एवं अन्य अलग अन्य अंग भी प्रभावित होते हैं। गर्भावस्था में अल्कोहल का प्रयोग गर्भ पर प्रतिकूल प्रभाव डालता है और खिलाड़ियों पर भी इसका प्रतिकूल प्रभाव आजकल डाल रहा है। यानी कि क-, क्या हो रहा है कि आजकल जो क्रिकेट खिलाड़ी है या अन्य क्रिकेट अन्य खिलाड़ी है वो भी अल्कोहल का प्रयोग करते हैं, जो कि प्रतिकूल प्रभाव उन्हीं पर भी पड़ रहा है आजकल। तो यहाँ पे समझेंगे कि अल्कोहल के कुप्रभाव से लोगों में विभिन्न प्रकार की बीमारियाँ होती है। कुप्रयोगकर्ता का लीवर, किडनी एवं अन्य अंग प्रभावित भी होते हैं। गर्भावस्था में अल्कोहल का प्रयोग गर्भ पर प्रतिकूल प्रभाव डालता है और खिलाड़ियों पर भी इसका प्रतिकूल प्रभाव डालता है। दोस्तों बिल्कुल यहाँ साइंस समझ लिए हैं। और यहाँ पे आप देखेंगे प्रश्न को कि असहभोजिता से आप क्या समझते हैं। काफ़ी भी प्रश्न है दोस्तों कि असहभोजिता से आप क्या समझते हैं। तो ऐसी पारस्परिक क्रिया जिनमें एक जाति बर-, बर्बाद हो जाए तथा दूसरा पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, असहभोजिता कहलाता है। दोस्तों आपको एक बार में भी याद हो गया होगा कि ऐसी पारस्परिक क्रिया जिसमें एक जाति बर्बाद हो जाए और दूसरा पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, असहभोजिता कहलाता है दोस्तों। और यहाँ पे बावन प्रश्न आपके सामने है कि यूक्रोमेटिन एवं हेट्रोक्रोमेटिन में अंतर स्पष्ट करें दोस्तों। तो यूक्रोमेटिन एवं हेट्रोक्रोमेटिन में निम्नलिखित अंतर होता है और एक तरफ यूक्रोमेटिन लिखेंगे और एक तरफ हेट्रोक्रोमेटिन लिखेंगे। और यहाँ पे यूक्रोमेटिन में क्या होता है कि इसमें रिप्लेक्स, रिप्लिकेशन पल्स प्रारंभ होता है और इसमें रिप्लिकेशन देर से शुरू होती है। इसमें पहले प्रारंभ हो जाती है और इसमें देर से शुरू होती है और इसमें बार बॉडी नहीं बनता है और इसमें बार बॉडी बनता है। और यूक्रोमेटिन में क्या होता है, इसकी साइज 30 से 80 एंगस्ट्रम होता है और इनका जो साइज होता है अढ़ाई सौ एंगस्ट्रम होता है, यानी 250 एंगस्ट्रम होता है। और ये ज़्यादा सक्रिय होते हैं और जो हे-, हेट्रोक्रोमेटिन होता है ये कम सक्रिय होता है दोस्तों। बिल्कुल यहाँ साइंस से इस प्रश्न को भी समझ लिए हैं कि इसमें रेप्लिकेशन पल्स प्रारंभ होता है, यानी कि पहले प्रारंभ होता है और इसमें रेप्लिकेशन देर से प्रारंभ होता है। इसमें बार बॉडी नहीं बनता है और इसमें बार बॉडी बनता है। इसका जो साइज होता है 30 से 80 एंगस्ट्रम के बीच ही होता है और इसका जो साइज होता है लगभग 250 एंगस्ट्रम होता है।
और यूक्रोमे यूक्रोमेटिन जो होता है यह अधिक सक्रिय होता है और जो हेट्रोक्रोमेटिन होता है ये कम सक्रिय होता है दोस्तों। बिल्कुल यहाँ साइंस समझ लिए हैं। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि असमजात अंग क्या है, कोई दो उदाहरण दें। तो असमजात में क्या होता है दोस्तों कि वे वे सभी अंग जो समान कार्य दर्शाते हैं लेकिन इनका संरचना एवं ओरिजिन भिन्न होता है, जैसे पक्षियों और कीटों के पंख, प्रोटोजोआ के भोजन रसदानी तथा जंतुओं के आंत। दोस्तों एक बार में भी आपको समझ में आया होगा कि वे सभी अंग जो समान कार्य दर्शाते हैं लेकिन उनका रचना एवं ओरिजिन भिन्न होता है, असमजात अंग कहलाता है। जैसे पक्षियों और कीटों के पंख कमा प्रोटोजोआ के भोजन रसदानी तथा जंतुओं के आंत दोस्तों हो जाएगा। दोस्तों बिल्कुल ही साइंस समझते हुए चलेंगे। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे प्रश्न को कि सूक्ष्म जीव किसे कहते हैं दोस्तों, यानी कि सूक्ष्म जीव से आप क्या समझते हैं। तो वैसे जीव जिसे देखने के लिए सूक्ष्मदर्शी की आवश्यकता होती है तथा इन्हें हम अपनी ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से नहीं देख सकते हैं, सूक्ष्म जीव कहलाते हैं दोस्तों। ज्ञानेंद्रिय कहने का मतलब है कि हम अपने खुले आंखों से नहीं देख पाते हैं, उसी को ही हम लोग सूक्ष्म जीव कहते हैं दोस्तों। कि वैसे जीव जिसे देखने के लिए सूक्ष्म जीव की सूक्ष्मदर्शी की आवश्यकता होती है तथा हम अपने ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से नहीं देख सकते हैं, यानी कि हम अपने खुले आंखों से नहीं देख सकते हैं, उसे ही हम लोग सूक्ष्म जीव कहते हैं। जैसे बैक्टीरिया हो जाएगा, कवक हो गया, विषाणु हो गया, ये सभी इत्यादि हो जाएगा दोस्तों। बिल्कुल यहाँ आसानी से इस प्रश्न को भी अच्छे से देख लिए हैं। इस इस वीडियो को दो से तीन बार अगर अच्छे से देख लेते हैं दोस्तों, आपको हंड्रेड परसेंट कहते हैं कि आपको पूर्णतः याद हो जाएगा दोस्तों। और जी एम ओ से आप क्या समझते हैं, जी एम ओ क्या होता है? तो ऐसे जीवाणु, कवक, पौधे एवं जंतुओं जिनके जीन में हस्त कौशल द्वारा परिवर्तन किए गए हो, जीओम कहलाते हैं दोस्तों, यानी कि जेनेटिकली मॉडिफाइड और ऑर्गेनिज्म कहलाते हैं दोस्तों। बिल्कुल यहाँ साइंस समझेंगे कि ऐसे जीवाणु, कवक, पौधे एवं जंतुओं जिनके जीन में हस्त कौशल द्वारा परिवर्तन किए गए हो, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म कहलाते हैं दोस्तों। और यहाँ पे छप्पन छप्पन प्रश्न आपके सामने है जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि टाइफाइड बीमारी का रोगजनक लक्षण संक्रमण के विद्या का उपचार के बारे में बताइए दोस्तों। बिल्कुल यहाँ आसानी से समझेंगे कि टाइफाइड बीमारी का रोगजनक लक्षण संक्रमण के विद्या का उपचार के बारे में बताएं दोस्तों। तो सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे कि टाइफाइड साल्मोनेला टाइफी नामक जीवाणु के कारण होता है और लक्षण क्या होता है इसमें, सिर दर्द, अमाशय दर्द के साथ मानसिक तनाव भी इसमें रहता है। और यहाँ पे संक्रमण दूषित भोजन तथा जल के माध्यम में जीवाणु शरीर में आंत होते हुए रुधिर प्रकट में चला जाता है दोस्तों। यानी कि दूषित भोजन आप करते हैं तो ये भी टाइफाइड का संक्रमण का कारण होता है। यानी कि दूषित भोजन या जल के माध्यम से जो जीवाणु होता है वह शरीर के आंत में चले जाते हैं। और उपचार क्या होता है कि एंटीबायोटिक के द्वारा इसका उपचार हो सकता है। और यहाँ पे दूषित भोजन या पेय पदार्थों का त्याग करना होगा दोस्तों उपचार के लिए दोस्तों।
तो इस प्रश्न को भी आसानी से देख लिए हैं कि टाइफाइड जो होता है साल्मोनेला टाइफी नामक जीवाणु के कारण होता है। लक्षण, इसमें सिर दर्द, आमाशय दर्द के साथ मानसिक तनाव भी होता है। संक्रमण, दूषित भोजन तथा जल के माध्यम से जीवाणु शरीर के आंत होते हुए रुधिर प्रकट में चला जाता है। उपचार एंटीबायोटिक के द्वारा इसका उपचार हो सकता है और दूषित भोजन तथा पेय पदार्थों को त्याग करना होगा दोस्तों। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे प्रश्न को, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि एग्रोबैक्टीरियम क्या होता है। तो एग्रोबैक्टीरियम एक पैथोजेनिक बैक्टीरिया है जो कुछ पौधों में क्राउन गैल बीमारी उत्पन्न करता है, उसी को ही एग्रोबैक्टीरियम कहते हैं दोस्तों। तो एग्रोबैक्टीरियम एक पैथोजेनिक बैक्टीरिया होता है जो कुछ पौधों में क्राउन गैल बीमारी उत्पन्न करता है दोस्तों। बिल्कुल यहाँ साइंस समझ लिए हैं। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे प्रश्न को कि हाइड्रोकार्बन से आप क्या समझते हैं, यानी कि हाइड्रोकार्बन क्या होता है। तो यह एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है, यानी कि यह एक ऑर्गेनिक यौगिक है जो हाइड्रोजन, हाइड्रोजन एवं कार्बन के संयोग से बनता है। दो दो जगह हाइड्रोजन हो गया था। तो यह एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो हाइड्रोजन एवं कार्बन के संयोग से बनता है। ईंधनों में दहन एवं मोटर वाहनों से हाइड्रोकार्बन बनता है जो जीवों के जो जीवों में बीमारी के कारण बनते हैं दोस्तों। और एक बार में भी आपको समझ में आया होगा कि यह एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो हाइड्रोजन एवं कार्बन के संयोग से बनता है और ईंधनों के दहन एवं मोटर वाहनों में हाइड्रोकार्बन बनता है जो जीवों में बीमारी के कारण भी बनते हैं दोस्तों। यानी कि हाइड्रोकार्बन जो होता है वह जीवों में, यानी कि हम जैसे जो जीवे होते हैं वैसे में बीमारी का ये कारण भी बनते हैं हाइड्रोकार्बन, याद रखिएगा। और यहाँ पे देख रहे हैं प्रश्न को जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि धान तथा गेहूं के दो दो प्रोन्नत किस्मों के नाम बताएं दोस्तों। तो धान एवं गेहूं के प्रोन्नत किस्में निम्नलिखित होते हैं। पहला धान में देखेंगे कि साबरमती और दूसरा जाया हो जाएगा दोस्तों, और गेहूं में कल्याण सोना और सरबती सोनोरा हो जाएगा दोस्तों। बिल्कुल यहाँ साइंस यहाँ पे देख लिए हैं कि धान के सरबती और जाया हो जाएगा और गेहूं में कल्याण सोना और सरबती सोनोरा हो जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों इस प्रकार से इस महत्वपूर्ण सेशन को यहीं पे खत्म करते हैं। अगर ये सेशन हमको थोड़ा सा भी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े हो तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक जरूर शेयर करने का प्रयास कीजिएगा कि कम समय में वो भी ज़्यादा मार्क्स लगाए ला पाएँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई उम्मीद के साथ। तो हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए और अपनी तैयारी को मजबूत रखते रहिए। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.